फ्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिकी दौरे पर विश्व का सबसे बड़ा आयोजन ग्लोबल राउंड टेबल आप देख रहे थे सीदे न्यू यॉयॉक से जिसको संबोधित कर रहे थे हमारे एडिटर इंचीफ अरुन पूरी क्या रिष्टों में एक बार फिर से वही गर्मा हटाएगी क्या व्यापार में एक बार फिर से होगा चमतकार ऐसे तमाम मुद्धे जिस पर आज लगातार बहस होती रहेगी अमेरिका में तमाम बिजनसमेंट से लेकर बड़े-बड़े महमान वहाँ पर आएंगे उच समझ से जोड़े कारक्रम भी हम आपको दिखाते रहेंगे, लेकिन वापस रूख करते हैं अपनी उस बहस का जिस पर हम लगातार बने हुए हैं, सबी खास मेमान हमारे साथ बने हुए हैं, लेकिन सीदे रूख करते हैं हमारे साथ विद्या चवान जी जुड़ी हुई है, मोधी की गर्माहट बहुत महसूस हो रही है उसे जी देखिए कॉंग्रेस और हमारा नेंसिपी का जो गड़ बंदन टूटा है इसमें हमें कोई खुशी की बात नहीं हमें तो बहुत ही दुख है कि कॉंग्रेस ने इसका जल्द से जल्द नतीजा अपना लेना चाहिए था ल प्रियस नहीं लेना लिया लेकिन आपने जो मुझे पूछा कि मोधी सर्वशक्तिमान है तो मैं आपको बताना चाहती हूं कि हां मोधी सर्वशक्तिमान बन गए है क्योंकि बड़े-बड़े इंडस्ट्रियालिस्ट डायमंड बर्चंट चेर मार्केट के दलाल ऐसे जो हम दूसरा मैं ये बताना चाहती हूं कि यहां उनके लिए तो मोधी जी भगवान बन गया है क्योंकि उनके जो आप देखे हैं धन्वानों की लिस्ट इंडिया से जारी वो बढ़ेगी और दूसरा मुझे ये बताना है कि भारत जो दुनिया की सबसे बड़ी शक्तिशाली ल प्राइम मिनिस्टर है तो मैं आपको बताना चाहती हूं बड़े लोगों के लिए एक बड़े लोक्षाही देश ने उनको बड़ा बनाया है और वो धन्वानों के बड़े लिडर बन गये है लेकिन इसके साथ मैं आपका ध्यान इस तरफ ये दिलाना चाहती हूं कि जो ग प्रिया बढ़ाने के लिए उनोंने कुछ काम नहीं किया है और विडिया जी इसमें पूरे मों सक्किमान होने से कोई होता नहीं प्रियावरन मंत्री को सिर्फ इसले इस्तिफा देना परा कि ब्रस्टाचार के आरोब थे भारत का विकास उरुक रहा था प्रियावरन के नाम पर नहीं ब्रस्टाचार के नाम पर प्रियावरन की आर में ब्रस्टाचार हो रहा था आज प्रियावरन मंत्री इसी सरकार में कि विकास किसका हो रहा है हमारे देश की तबके के लोग है जो लोर मिदल प्लास है उनका विकास का हो रहा है विकास का मतलब क्या है इन निताओं का है प्रस्टाचारियों की पार्टी है एक सब्साद दिया चाय ती फ्रस्टाचारियों की पार्टी है पूरी पुरी पूरे देश का है पर इस तरह सा आरोप करने का कोई अधिकार नहीं है एक सके बड़ी खबर आ रही है सवक विद्या जी आपको भी मुझे रोगना पड़ रहा है महाराश्र के मुख्य मंत्री ने स्टीफा दे दिया है पृत्वी राज चवहार ने स्टीफा दे दिया है अत्मत में उनकी सरकार आ गई अब उसके बाद क्या वहाँ पर राश्रपती शासन लागू किया जाता है वो अगला कदम हो सकता है लेकिन इस बीच हम आपको बता दे नसीपी ने सरकार से समर्थन वापस लिया था जिसके बाद अल्पत में पृत्वीराज चवहार की सरकार आ गई थी और अब महराष्ट के सीम ने स्टीफा दे दिया है बीते दिन दोनों ही गटबंदन पंदरा साल पुराना ये गटबंदन है महराष्ट में कॉंग्रस और NCP का लेकिन बीते दिन इसका एलान किया गया कि गटबंदन समाप्त किया जाता है उसके बाद अल्पमत में सरकार और अब इस्तीफा जी समबिच जल्दी से संजय जी भी बोलना चाहता है मैं दो तीन भी शे कहना चाहता था अंजना जी मैं तो आप दाद दूँगा आप बहुत भोली है आपने विद्या जी को पूछा कि क्या सरवशक्तिमान हो गया है मोधी जी अब बताइए आप पवार जी के पावर को अगर विद्या जी से अलग कर देंगे कि पवार ही सबसे पावरफुल है वही मानते हैं आप मोधी जी के पारे में बोलेंगे तो ऐसे ही बोलेंगे NCP का मतलब है नॉन स्टॉप करप्शन पार्टी जिस प्रकार सरो ने नॉन स्टॉप करप्शन किया है वहां पर यह पूरे हिंदुस्तान ने देखा है संजा निरुपम जी कह रहे थे जाड़ो उठा कि हम फोटो अप कर रहे हैं फोटो अप अपर्चुनिटी है मैं आपको याद मैं संजा निरुपम जी से पूछना चाहता हूं राहूल गांदी जी एक चुराय हुए मोटर साइकिल में कहीं गये थे वह याद है आपको और जैसे हमारे मोदी जी हैं उनके राहूल जी तो है नहीं है तो मैं नहीं करूंगा उनकी उपर बताए संजा निरुपम भी बोलना शुरू कर दूंगा वो बेल्चा उठा के घुम रहा है थे कि देखो मैं लेबर बन गया हूँ वो बेल्चा वाला क्या फोटो अप था और यह सब फोटो अपर्शनिटी था था क्या कि इसके पीछे कुछ विजन था संजान निरुपम जी जल्दी से जल्दी से जल्दी से संजाची जवाब दीजे फिर प्रेम शुर्टा जी भी जोडगाए हैं और उन्हें नरेंदर मोधी जी के कुछ सिंबॉलिजम की बाद कि एक उधारन के तौर पे ने पशुपतिनात मंदिर में पूजा कि उसमें कुछ गलत नहीं है मैं भी अगर काटमांडू जाता हूं तो पूजा करता हूं लेकिन परधान मंत्री धर्म यात्रा पे नहीं ग करेंगे इसको रिविव एक दूसरी बात उन्होंने कहा कि यह पूरी सभ्यता को रिप्रेजेंट कर रहे हैं मैं नरेंदर मोधी का भासन जो जापान में था मुझे याद आ रहा हूं ने का मैं गुजराती हूं और मेरे खून में व्यापार है वो तो 39 बिलियन डॉलर का ए नहीं करना चाहिए तो फिर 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 मैं ब्यापार करने अब बता जिए कि भारत के किसी अधिरी ने इस देश की संस्कृती और सभिता को उस सथर पर रखा है क्या सिब अजमेर में चादर चरहने के लाबा भारत की सभान मंत्री के पास जान हारी नहीं जब भी कोई सभाविक तरीके से इन्होंने संस्कृती को रख है का मैं वो यह स्वाल आप से आप ही आप यह कि आहां दू तो पूछ रहा था सवाल की इनको आप यह नहीं अई नहीं तो पूछ रहाता सवाल कि इनको आप सबस्षट सबस्षट जवाबif ड नहीं होता तो जनता उनको जो धी ौप जिए उठाकर ड्रामा रहा है पो धिक विशन के साथिम्बोल design जब कम्बाइन होता है तो सास्त्री बनता है बूचिंगत नहीं होना और केवल बेलचा उठा लिने व् अरे जो स्कूल की HRB ministry है सवभावी टूप से वो स्कूल में सफाई करेंगी जो railway मंत्री है वो railway सफाई करेंगा अपने अपने छेतर में सफाई करेंगी प्रेम शुक्राजी जल्दी से आपसे एक reaction break पर जाने से पहले लेकिन मुझे मजबूरन break पर जाने के लिए इस वक्त ब लिए गया होगा हालांकि हिंदुत के लिए दुर्भाग्यपूर्ण फैसला है लेकिन प्रेम शुक्ला जी वो सोच तो यह रहे हैं ना कि नरेंद्र मोधी के नाम पर वो जी जाएंगे वहाँ पर उनी की सरकार बनेगी अनको सोचने की सुतंतरता है नहीं पर वो सर्व शक्त olha लिए या नहीं दिख रहा है इसमुड जिस तरह से उनके मंद की सदकों पर उतर रहे हैं हम तो तब भी उनके समर्थक थे जब अँम और अंको वीजा नहीं दिया करता था तो हमको तो अच्छा ही लग रहा है कि अमेरिका ने भी जा दिया है हमारे दोस्त को बुरे दिन में साथ दिया था संबित पातरा जी आदित ठाकरे ने भी कल ट्वीट किया तभी हम आज भी उनका सम्मान करते हैं और जो ये अलाइन्स टूटा है ये बहुत अनफॉर्चनेट हमारे तमाम नेता होने का है बहुत अनफॉर्चनेट आपको वाकई लग रहा है सिर्फ नरेंद्र मोदी के नाम पर आप महराश्टर में सरकार बना लेंगे इतनी सीचे आ जाएंगे इसमें कोई प्रिथक मृत्या नहीं है कि नरेंद्र मोदी हमारे सबसे टॉल लीडर है मैं वही बता रहा हूँ सवाल का जवाब येस और नव में नहीं होता है कुछ और फैलाव उसमें अवश्रकता है मगर देखिए महराश्टर में हमने एक ही मकसद है कॉंग्रेस और NCP मुक्त महराश्टर जिस प्रकार से 15 वर्षों से एक हमने वहाँ पर जंजाल दिखा है गटबंदन तोड़के सरकार बन जाएगी ये बताईए अकेले लड़के आप सरकार बना देगे जी मेरा भी जो है पातरा जी को नमस्कार इश्वर करें हम लोग हिंदुत को आगे लेकर जाने में समर्थ रहें शिवसेना फिलाल जो है वो पूरी तरह से महराश्ट में मिशन 150 पर काम कर रही है और हम आदरणी उद्धो ठाकरे जी के नेतरतों में कॉंग्रेस मुक्त महाराश्ट निश्चित तोर पर करेंगे प्रेम शुकला जी मुदे याद नहीं आता कि हाल के कुछ दिनों महीनों वर्षों में कभी इतनी मिठास मैंने आपकी तरफ से सुनी हूँ चलिए गडबंधन तूटने से इतनी मिठास आप में आ गई है बहुत दिल्चस्प बाद है जल्दी से विद्धा जी एक लाइन में लेकिन आपको बात खत्म करनी होगी जो हमारे प्रवक्ता भाजपा के पातरा जी वो बोलते हैं नसीपी और कॉंग्रेस मुक्त महराष्टर उनको बोलना यह महराष्टर नसीपी मुक्त कभी नहीं हो सकता है जो जिस तरह से साई बाबा के उपर हमला बोल किया है शंकराचार्य ने और ऐसे बाबा लोगों का सास जो मुद्धे से बटाकरे राकेश जी कंक्लूडिंग रमाग जल्दी से लेकिन राजनीती में ऐसा भी होता है कि एक वक्त पर संग की तरफ से ही कहा गया था कि हिंदूत्यों के नाम पर ये गटबंदन बना रहना चाहिए लेकिन बावजूद उसके इस विश्वास के साथ कि नरेंद्र मोदी के नाम पर महराश में हमारी सरकार बन जाएगी तोड़ दिया गया गटबंदन को क्या सर्व शक्तिमान हो गए है क्या संग बीजेपी सबसे बड़े हो गए है एक व्यक्ति बहराली सी सवाल और उसी के आपके मन में जो जवाब है इसका उसी के साथ आपको छोड़े जाते हैं